Hey everybody, welcome back to Microb Talk your on YouTube channel. I am Himanshi once again with you और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ट्रांसलेशन, मतलब आरएनए के ट्रांसलेशन से रिलेटेड ही एक वीडियो जो कि पार्ट फर्स्ट होने वाली है प्रोटीन सिंथेसिस की, आरएनए ट्रांसलेशन की। तो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डेफिनेशन एंड स्टेप्स जानेंगे प्रोटीन सिंथेसिस या फिर डीएनए ट्रांसलेशन की। देन हम इंट्रोडक्टरी पार्ट जानेंगे इसका। मेनली वैसे आज का जो वीडियो है वो इंट्रोडक्टरी ही होने वाला है। नेक्स्ट है राइबोसोम्स क्या होते हैं, क्योंकि राइबोसोम हमें पता है एक साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल है, बट हम मेनली राइबोसोम्स के बारे में किसके रेफरेंस में जानेंगे, ट्रांसलेशन के रेफरेंस में जानेंगे। नेक्स्ट अमीनो एसिड एक्टिवेशन के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो यस, सबसे पहले हम आएंगे डेफिनेशन पर। सो डेफिनेशन क्या है इसकी, किसकी, ट्रांसलेशन की। सो, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें क्या हो रहा है, जो जेनेटिक कोड है, जेनेटिक कोड मैं ऑलरेडी आप लोगों को समझा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो आप Molecular biology वाली प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। सो, ये जो डेफिनेशन इसकी वो क्या है, एक ऐसा प्रोसेस में जो जेनेटिक कोड है, ठीक है, contain within an M R N A, जो किसके अंदर है, एम आर एन ए के अंदर है, एम आर एन ए के मॉलिक्यूल के अंदर है, उनको क्या किया जाता है, डिकोड किया जाता है, जिससे कि कोई स्पेसिफिक सीक्वेंस अमीनो एसिड का हम क्या कर सकें, यस, प्रोड्यूस कर सकें इन अ पॉलीपेप्टाइड चेन या फिर प्रोटीन हम कह सकते हैं। ठीक है, कोई हमारे पास प्रोटीन है, हमें पता है जो प्रोटीन होता है, ठीक है, वो किसका बना होता है, अमीनो एसिड्स का बना होता है, वो एक अमीनो एसिड की चेन्स का बना होता है। और हम अमीनो एसिड वो हम जो प्रोटीन है उसको क्या कह सकते हैं, पॉलीपेप्टाइड चेन भी कह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो अमीनो एसिड है वो मिलके क्या बनाएंगे, पेप्टाइड, पेप्टाइड मिलके पॉलीपेप्टाइड और पॉलीपेप्टाइड मिलके क्या बनाते हैं, अल्टीमेटली प्रोटीन बनाते हैं। या फिर हम ट्रांसलेशन को ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि ट्रांसलेशन में इन्वॉल्व होता है डिकोडिंग करना एमआरएनए को कोवेलेंटली लिंकिंग अमीनो एसिड से, ठीक है, together to form a yes polypeptide. ठीक है, क्या कर रहे हैं हम इसमें, डिकोड कर रहे हैं एमआरएनए को कोवेलेंटली लिंकिंग अमीनो एसिड के साथ, जिससे हम क्या कर सकें, फॉर्म कर सकें, यस, पॉलीपेप्टाइड चेन्स को। तो बेसिकली अब पॉलीपेप्टाइड चेन ही बना रहे हैं हम, दोनों, दोनों ही डेफिनेशन में क्या फॉर्म कर रहे हैं हम, पॉलीपेप्टाइड चेन फॉर्म कर रहे हैं। यही पॉलीपेप्टाइड क्या है, हमारा प्रोटीन है। तो इसीलिए जो ट्रांसलेशन है, हम सिंपल सी लैंग्वेज में बोलें तो वो क्या है, हमारा सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन है। सेंट्रल डॉगमा में पहले आप लोगों को बता चुकी हूँ, डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है। ठीक है, यानी कि इन्फॉर्मेशन कहाँ से आ रही है, अल्टीमेटली डीएनए से, और देन हमारे पास क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। ठीक है, तो ये हमारा सेंट्रल डोमेन है। प्रोटीन के सिंथेसिस को हम क्या कह रहे हैं? ट्रांसलेशन कह रहे हैं। अब ट्रांसलेशन में कुछ स्टेप्स लगते हैं, कौन कौन से? Pre initiation step, initiation step, elongation and termination. हम आज की टॉपिक में थोड़ा pre initiation step and ribosomes के बारे में ही जानेंगे। इनिशिएशन, इलोंगेशन एंड टर्मिनेशन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे एक साथ ही। सो यस, सबसे पहले इंट्रोडक्शन पर आते हैं। तो जस्ट एज डीएनए, जो आरएनए भी सिंथेसाइज होता है वो किस डायरेक्शन में होता है? Five prime to three prime direction में होता है, जिससे कि प्रोटीन सिंथेसिस हो सके। अब जो ये पॉलीपेप्टाइड्स हैं, ठीक है, वो सिंथेसाइज होते हैं कैसे? By the addition of amino acid, ठीक है, to the end chain of, end of the chain with the free alpha carboxyl group, यानी कि सी टर्मिनल। अभी इस चीज़ को समझने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर को देखना पड़ेगा। अमीनो एसिड में क्या होता है? कार्बोक्सिल ग्रुप होता है, एक एमिनो ग्रुप होता है, ठीक है। तो जो कार्बोक्सिल ग्रुप होता है वो अल्फा कार्बन से जुड़ा होता है सी टर्मिनल एंड पे, ठीक है। और दूसरा एंड क्या होता है हमारा? एन टर्मिनल। एक क्या है सी टर्मिनल, एक है एन टर्मिनल। सी टर्मिनल वाला कार्बोक्सिल ग्रुप होता है और एम जो एन टर्मिनल वाला होता है एमिनो ग्रुप, बीच वाली वेरिएंट ग्रुप होता है जहाँ पे बदलते रहते हैं, ठीक है, जो कि डिसाइड करते हैं कि हमारा अमीनो एसिड कौन सा आने वाला है। That is the synthesis of polypeptide begin होगा कैसे? With the amino acid at the end of chain, ठीक है, with a free amino group यानी कि एन टर्मिनल पे, और मूव होता रहेगा सी टर्मिनल डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। कहाँ से हो रहा है? यानी कि क्या हो रहा है, इस डायरेक्शन से शुरू हो रहा है और इस पे क्या हो रहा है, एंड हो रहा है। नेक्स्ट हम जानेंगे राइबोसोम्स के बारे में। जो राइबोसोम्स होते हैं, ठीक है, ribosome is a site of protein synthesis. जो प्रोटीन सिंथेसिस है वो बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट ही नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा रैपिड प्रोसेस भी होता है। ई कोलाई में जो सिंथेसिस है वो होता है at least 900 residues पर मिनट हम हम सिंथेसाइज कर लेते हैं, और यूकैरियोटिक में थोड़ा स्लो होता है इसमें भी, लेकिन 100 रेसिड्यूज़ हम पर मिनट सिंथेसाइज कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं कि कितना फास्ट होता है। Cell that grow quickly must use each M R N A with great efficiency to synthesize protein at the sufficient rapid rate, ठीक है। जो टू सब यूनिट होंगी राइबोसोम्स की, that is fifty fifty S sub unit and thirty S sub unit bacteria में होती है या एंड आर्किया में होती है, एंड सिक्सटी एंड फोर्टी यूकैरियोट्स में होती है। ये कैसे रहते हैं? फ्रीली रहते हैं साइटोप्लाज्म में, protein is not begin to synthesize, ठीक है। देख लेते हैं कौन कौन सी यूनिट होती है, उनकी सब यूनिट्स क्या क्या हैं। सो प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम मिलते हैं, यूकैरियोटिक सेल में एटी एस टाइप के राइबोसोम्स मिलते हैं। जो थर्टी एस टाइप के राइबोसोम्स मिलते हैं वो फर्दर बने होते हैं किससे? Sixteen S R R N A से एंड ट्वेंटी आर प्रोटीन से या फिर ribosomal protein, twenty one R ribosomal protein से।
दूसरी जो लार्जर सब यूनिट होती है वो किस में बन, कैसे होती है? यस, फिफ्टी एस टाइप की होती है लार्जर सब यूनिट प्रोकैरियोट की, एंड किस किस से बनी होती है? Twenty three S R R N A से, five R R N A से, five S R R N A से and plus thirty four R proteins की। ऐसी जो यूकैरियोटिक राइबोसोम है उसमें क्या होगा, फोर्टी एस एंड सिक्सटी एस में डिवाइड होगा। फोर्टी एस किसकी बनी होती है? Eighteen S R R N A protein, R R N A की and thirty three R protein या फिर राइबोसोमल प्रोटीन की। जो यूकैरियोटिक सेल की राइबोसोम होते हैं उनमें, यानी कि जो साइटोप्लाज्मिक यूकैरियोटिक राइबोसोम्स होते हैं वो कैसे होते हैं? लार्जर सब यूनिट उनकी कैसी होती है? सिक्सटी एस टाइप की, जो कि फर्दर डिवाइड होती है twenty eight S R R N A, five point eight S R R N A, five S R R N A and thirty four R proteins. अब हमें पता चल गया है कि राइबोसोम जो है हमारा उसमें क्या है, एक लार्ज सब यूनिट है और एक क्या है, स्मॉल सब यूनिट है, ठीक है। तो ये जो लार्ज सब यूनिट होती है वो कैसी होती है और स्मॉलर सब यूनिट कैसी होती है, उसके स्ट्रक्चर आपको नेट पे बहुत सारे मिल जाएंगे, थ्री डी स्ट्रक्चर बहुत सारे मिल जाएंगे। और हमारा यहाँ पे मेन फोकस राइबोसोम नहीं है, हमारा क्या है मेन फोकस यहाँ पे ट्रांसलेशन है, तो उसी के रिगार्डिंग मैं चीज़ें शेयर कर रही हूँ। सो ये नॉर्मली क्या रहती है, डिटैच रहती है, मतलब एक दूसरे से जुड़ी नहीं रहती हैं। आप भी जब बुक्स में स्ट्रक्चर देखते होंगे ना राइबोसोम सेल्स में बने हुए, तो आप कुछ इस तरीके से देखते होंगे, बट ये आपस में जो लार्जर सब यूनिट है एंड स्मॉलर सब यूनिट है पास में कब आती हैं, जब इन्हें ट्रांसलेशन करना होता है, ठीक है। और ट्रांसलेशन का प्रोसेस इतना quick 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 होता है कि ना मोस्टली अटैच ही मिलती हैं ये, ठीक है। राइबोसोम दो जगह पे मिलते हैं, तो साइटोप्लाज्म में मिलेंगे या फिर कहाँ पे मिलेंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से अटैच मिलते हैं साइटोप्लाज्म में। दूसरे एक और जगह में मिलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में भी मिलते हैं, और एक और, एक और सेल ऑर्गेनल होता है जहाँ पे हमें मिल जाते हैं, वो है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, in case of plant. So क्या होगा, अभी जो फ्रिक्वेंटली जो एमआरएनए है, ठीक है, वो साइमल्टेनियसली कॉम्प्लेक्स रहता है राइबोसोम्स के साथ, ठीक है। ईच जो राइबोसोम, हर एक जो राइबोसोम है वो रीड करता है एमआरएनए के मैसेज को और साथ साथ सिंथेसाइज करता है एक पॉलीपेप्टाइड चेन को। देखो ये क्या होता है, हमारा एमआरएनए जा रहा है जो कि कहाँ से मिला है हमें, यस ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू मिला है। ये हमारी लार्ज सब यूनिट, ये स्मॉल, ये लार्ज, ये स्मॉल, ये लार्ज, ये स्मॉल, तो तीनों टाइप के आरएनए जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर एमआरएनए, ये हो गया हमारा राइबोसोम, राइबोसोम के अंदर क्या है हमारा आरआरएनए है, और यहाँ पर क्या रहता है हमारा टीआरएनए, ठीक है। टीआरएनए के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तीनों टाइप के आरएनए की डिटेल, चाहे वो आरआरएनए है, चाहे एमआरएनए है, चाहे क्या है वो टीआरएनए है, R R N A, T R N A, M R N A, तीनों ही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ वीडियो। प्लीज़ वो वीडियो ज़रूर देखें अगर आप अच्छे से ट्रांसलेशन को समझना चाहते हैं। जो मैक्सिमम रेट होगा ऑफ एमआरएनए यूज़ का, there may be a ribosome every eighty nucleotide along the messenger और as may be as many as twenty ribosome simultaneously reading an mRNA. ठीक है, तो देख रहे हैं कितना ज़्यादा राइबोसोम्स क्या कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं, और वो कोड करते हैं फिफ्टी थाउजेंड डाल्टन पॉलीपेप्टाइड्स के लिए। जो कॉम्प्लेक्स है एमआरएनए का विथ सेवरल राइबोसोम, उसे हम क्या कहते हैं, पोलीराइबोसोम या पोलीसोम्स भी कहते हैं। ठीक है, क्या कह सकते हैं, पोलीराइबोसोम या फिर पोलीसोम्स। सो वाइल जो आरएनए पॉलीमरेज है वो सिंथेसाइजिंग, वो सिंथेसाइज करता है एमआरएनए को। ठीक है, जो राइबोसोम है वो ऑलरेडी अटैच रहता है विद मैसेंजर। सो जो भी ट्रांसक्रिप्शन है हमारा या फिर ट्रांसलेशन है वो साइमल्टेनियसली होता रहे, मतलब इधर ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, इधर ट्रांसलेशन। और ये जो हमारे मैं प्रोसेस बता रही थी, एक एमआरएनए से बहुत सारे आरएनए राइबोसोम अटैच रहते हैं, तो जो प्रोसेस है यहाँ पे एक पॉलीपेप्टाइड चेन जा रही है, यहाँ से एक पॉलीपेप्टाइड चेन जा रही है, क्योंकि आरएनए के भी बहुत सारे अलग अलग पार्ट अलग अलग प्रोटीन फॉर्म करते हैं। ठीक है, और उसके लिए एक स्पेसिफिक टीआरएनए होता है। ठीक है, जो कपल ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन है वो पॉसिबल हो सकता है इन प्रोकैरियोट, क्योंकि वहाँ पे कोई भी न्यूक्लियर एनवलप नहीं मिलता है। हमें पता है प्रोकैरियोटिक सेल में जो न्यूक्लियस होता है, ठीक है, वो नहीं मिलता है, ट्रू न्यूक्लियस नहीं मिलता है, क्योंकि उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है। ठीक है, तो कपल ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन हो सकता है प्रोकैरियोटिक सेल में, क्योंकि उसमें न्यूक्लियर एनवलप मिलता है, मिलता नहीं, नहीं मिलता है, जिससे वो सेपरेट नहीं हो पाता है ट्रांसलेशन की machinery from DNA as it does in eukaryotes. अब जो प्रोकैरियोटिक हमारा राइबोसोम है, ठीक है, या फिर मैं कहूँ कि हमारा सेवेंटी एस राइबोसोम है, उसमें three T R N A binding site होती है। कौन कौन सी साइट है वो? P site, A site and E site. अब इनका काम क्या होता है, जो पी साइट होती है इसे हम कहते हैं peptidyl T R N A binding site, जो कि होल्ड करती है टी आर एन ए के मॉलिक्यूल को, that is link to the growing end of the polypeptide chain. Next जो हमारी ए साइट है, ठीक है, ये देख, ये क्या है हमारा स्मॉलर सब यूनिट थी, ये हमारी लार्जर सब यूनिट थी। यहाँ पे क्या होगी हमारी ए साइट, यहाँ पर क्या होगी हमारी पी साइट, और यहाँ पर क्या रहती है हमारी ई साइट। ठीक है, तो पी साइट बीच वाली है जो कि क्या कर रही थी हमारी, होल्ड करती है टी आर एन ए के मॉलिक्यूल को। इससे क्या रहेगा हमारा टी आर एन ए अटैच रहेगा, ठीक है, और लिंक रहती है growing end of the polypeptide chain. ठीक है, उसके बाद ए साइट क्या कर रही थी हमारी, इसे हम amino acyl T R N A binding site भी कहते हैं। ये होल्ड करती है हमारी इनकमिंग T R N A molecule को। ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, एक और T R N A molecule रहेगा, जब ये एक्टिवेट हो जाएगा तो ये, ये वाला टी आर एन ए यहाँ आ जाएगा, ये वाला टी आर एन ए इधर एग्जिट साइट पे चला जाएगा। तो ये साइट क्या कर रही है, इसको हम amino acyl T R N A binding site भी कह रहे हैं। ये होल्ड कर रही है हमारे income, incoming T R N A molecule को, जो कि चार्ज होने वाला है, चार्ज है किसके साथ, अमीनो एसिड के साथ। ठीक है, अब ई साइट क्या करती है हमारी, डी एसिटाइलेटेड साइट भी कहते हैं हम इसको, या फिर डी एसिटाइलेटेड आरएनए भी कहते हैं, इसमें कोई अमीनो एसिड नहीं रहता है, exit via the E site, ठीक है। जो भी हमारा टीआरएनए है उसमें जब कोई भी अमीनो एसिड नहीं रहेगा, ठीक है, क्यों नहीं रहेगा, ठीक है। ये हमारा क्या था, आरएनए वो राइबोसोम है, ठीक है। ये ए, ये पी, ये ई, ठीक है। ए साइड पे क्या हो रहा है हमारा, हमें पता है क्या है हमारा, यहाँ पे टीआरएनए होल्डिंग पे लगा हुआ है, ठीक है। कौन सा चार्ज्ड है ये, ठीक है। चार्जिंग ऑफ अमीनो एसिड क्या होते हैं वो भी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी है। और यहाँ से क्या हो रहा है, हमारी ग्रोइंग आरएनए की, सॉरी ग्रोइंग प्रोटीन या फिर अमीनो एसिड की चैन निकलती रहती है, फिर निकलने के बाद ये टी यहाँ चला जाता है, ठीक है। हर एक अमीनो एसिड ये कोड करेगा, एक अमीनो एसिड ये, फिर ये यहाँ पे ऐड करेगा इससे अगले में, ठीक है, फिर उससे अगले में उससे अगले वाला ऐड करेगा, और जो अनचार्ज हमारा टी आर एन ए है वो इधर निकलता रहेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट पढ़ रहे हैं अमीनो एसिड एक्टिवेशन। सो इसमें क्या होगा, amino acids are activated for protein synthesis through a reaction, जिसको हम, जो किससे कैटलाइज होती है, amino acyl T R N A synthetase. अब अमीनो एसिड, इसमें क्या होगा, ओवरऑल रिएक्शन कैसे होती है, अमीनो एसिड प्लस एटीपी, क्या क्या इन्वॉल्व चाहिए होंगे हमें, अमीनो एसिड चाहिए होगा प्लस एटीपी चाहिए होगा, जो कि amino acyl T R N A synthetase enzyme की हेल्प से क्या बनाएगा हमारा amino acyl A M P plus inorganic phosphate अलग निकल जाएंगे। अब यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ पर एटीपी था हमारे पास, ठीक है, यानी कि ट्राईफॉस्फेट था। अब क्या बचा है हमारे पास, एएमपी यानी कि मोनोफॉस्फेट, टू फॉस्फेट ग्रुप निकल जाएंगे। उसके बाद ये जो अमीनो एसाइल एएमपी है वो टीआरएनए को चार्ज करने वाला है, तो उसके साथ टीआरएनए अटैच होगा और हमें क्या मिलेगा, अमीनो एसाइल टीआरएनए और एएमपी अलग हो जाएगा। इसमें भी एंजाइम कौन सा इन्वॉल्व होगा, amino acyl tRNA synthetase. इस ओवरऑल रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, amino acylation reaction. Next, there are at least twenty amino acyl tRNA synthetase, क्योंकि हमें पता है अलग अलग टाइप के अमीनो एसिड्स होते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी टाइप के हमारे पास amino acyl tRNA synthetase होगा, क्योंकि हर एक अमीनो एसिड के लिए स्पेसिफिक होगा। Each specific for single amino acid and its tRNA या फिर कोग्नेट टीआरएनए हम कह सकते हैं। ये जो है it is a critical that each हमारा जो हर एक टीआरएनए है वो अटैच रहता है अपने करस्पॉन्डिंग अमीनो एसिड्स के साथ, क्योंकि हम, हम यहाँ पर कोई भी इनकरेक्शन को या फिर इनकरेक्ट थिंग्स को आ, मतलब हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते ना, हमारा डीएनए ख़राब हो जाएगा। तो क्या होगा यहाँ पर जो हमेशा कर, जो हमारा टीआरएनए है वो अटैच रहता है हमारे करस्पॉन्डिंग अमीनो एसिड्स के साथ।
Because if an incorrect amino acid is attached to the to a tRNA, it will be a incorporated. ठीक है, क्या हो जाएगा, ये इनकॉर्पोरेट हो जाएगा एक पॉलीपेप्टाइड चेन में, जो कि प्लेस करेगा इन प्लेस ऑफ किसको, यस अमीनो एसिड को, यानी कि जो सही वाला अमीनो एसिड था उसकी जगह कुछ और भी अटैच हो सकता है, इसलिए हम ये बियर नहीं कर सकते हैं। जो प्रोटीन सिंथेसिस मशीनरी है वो रिकॉग्नाइज करती है only the anticodon of amino acyl tRNA and can not tell whether the correct amino acid is attached और नॉट। ठीक है, एक और चीज़ जो मैंने यहाँ पर आपको ये रिएक्शन बताई थी, ये फर्स्ट वाला जो हमारा, हमें पता है पहला जो अमीनो एसिड होता है वो मैथियोनिन होता है जो आकर के अटैच होता है हमेशा जब भी प्रोटीन सिंथेसिस होता है। ठीक है, तो इसीलिए पहले वाला जो अमीनो एसिड होता है वो अमीनो एसाइलेटेड नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि वो फॉर्माइलेटेड होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, एफ मैट। ठीक है, बाकी को हम क्या कहते हैं ना, अमीनो एसिटाइल टीआरएनए बोलते हैं। ठीक है, उसके रिस्पेक्टिव अमीनो एसिड के हिसाब से। उसके बाद कुछ जो amino acyl tRNA synthetase होते हैं वो प्रूफ रीड करते हैं, जैसे कि सेम डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम्स करते थे। अगर कोई भी रोंग अमीनो एसिड अटैच हो जाता है टीआरएनए से तो एक एंजाइम जो है वो क्या करता है, हाइड्रोलाइज कर देता है हमारे अमीनो एसिड को टीआरएनए से। ठीक है, rather than release the incorrect product. ठीक है, वो उसको रिलीज करने के बजाय क्या करेगा, डायरेक्टली हाइड्रोलाइज कर देगा अमीनो एसिड को ही। व्हेन जो अमीनो एसिड है वो वो क्या होता है, अटैच हो जाता है टीआरएनए मॉलिक्यूल के साथ, तो टीआरएनए को हम क्या कहेंगे, एसिटाइलेटेड या फिर चार्ज टीआरएनए। सो यस, यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने जो ट्रांसलेशन वाला पोर्शन है वो थोड़ा अलग रखा है, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.